Hello friends, welcome back to my channel K Tech Tricks. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो डीएलएड की ऑनलाइन इंटर्नशिप चल रही है उसके फोर्थ वीक का assignment कैसे बनाना है। मैंने इसके पहले प्रथम, द्वितीय और तृतीय सप्ताह का assignment कैसे बनाना है इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो डाल दिया है। अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो आपको वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के लिंक से देख सकते हैं या फिर मैं आई बटन में दे दूँगी या फिर वीडियो के एंड में भी आपको वो वीडियो मिल जाएगा। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट में भी जाकर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो चतुर्थ सप्ताह का असाइनमेंट है इसका भी विषय तृतीय और द्वितीय सप्ताह से थोड़ा सा अलग होगा। जैसा कि हर बार मैंने आपको बताया कि पहले आपको हेडिंग डाल देनी होती है असाइनमेंट नंबर 4, चतुर्थ सप्ताह या फिर सप्ताह नंबर 4 या फिर फोर्थ वीक, जो भी आपको सूटेबल लगे वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद आपको जैसा कि आप हर बार लिखते हैं संस्थान का नाम, फिर आपका जो भी जितनी आपकी जानकारी है, प्रशिक्षु का नाम, आपका अनुक्रमांक, आपके पिता का नाम, ईमेल एड्रेस और रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डालना होता है। Then आपको विषय लिखना है और विषय में इस बार चेंजिंग ये है कि देखिए, आपको कॉलेज से बोला गया होगा या फिर आपके डाइट मेंटर या फिर आपके प्राइवेट के जो भी बच्चे हैं उनके संस्थान से ये मैसेज आया होगा कि जो सेकंड सेमेस्टर वाले हैं वो कक्षा 1-2 के बच्चों के लिए और जो फोर्थ सेमेस्टर वाले हैं वो कक्षा 6 से 8 तक के बच्चों के लिए किसी एक विषय में यानी कि भाषा या फिर गणित, हिंदी या फिर गणित में से एक सप्ताह के एसएमएस की गतिविधि बनाकर वो खुद साझा करेंगे। मतलब इस बार आपको जो वहाँ से भेजा जाता था मैसेज वो आएगा नहीं, आपको खुद से ही भेजना होगा बना करके पूरे एक हफ्ता का। तो आप चाहे मैथ पे बना सकते हैं चाहे भाषा पे, तो मैं आपको दोनों का इसमें बनाकर दिखाऊंगी। तो देखिए आपको किस तरीके से भेजना है। आप इस तरीके से हेडिंग डाल दीजिए यहाँ पे पहला दिन और भाषा की गतिविधि आपकी भाषा की है तो आप पहला लिख दीजिए आओ सीखें आ की मात्रा। बच्चों के लिए आप ऐसे ही तो लिखेंगे ना, आओ सीखें आ की मात्रा। फिर यहाँ पे आपको लिख देना है आ प्लस मा is equal to आम, यानी कि बड़ा आ और माँ को जोड़ने से आम बनता है। इसी तरीके से आप चाहे तो ये भी वर्ड्स लिख सकते हैं, आप चाहे तो अलग से भी और कुछ भी वर्ड्स बनाकर लिख सकते हैं। फिर का प्लस ये जो खड़ी पाई है ये बड़े आ की मात्रा का मतलब निशान होता है। का प्लस अ प्लस न बराबर कान। इस तरह से दाम है, शाम है। फिर उसके बाद आप नीचे दान के लिए छोड़ दीजिए और चाहे तो आप यहाँ पे भी ऐसे क्वेश्चन मार्क दे सकते हैं। ये भी बच्चे आप उनके लिए भी कुछ छोड़ दीजिए कि वो भी अपनी इसमें अपना आउटपुट दें कि उन्होंने इतना समझने के बाद क्या समझा, अब वो उस पर कुछ अपनी भी तो बताएंगे ना कि हाँ अब इसके बाद ये आएगा इसको जोड़ने पर। फिर then आपको दूसरा दिन का लिखना है। इसमें आप इसका टाइटल दे दीजिए कि दो वर्णों को मिलाकर शब्द बनाओ। फिर आपको यहाँ पे दो वर्ण मिला देने हैं, कोई भी वर्ड, मतलब ऐसा नहीं आपने निरर्थक कुछ भी नप टप कुछ भी लिख दिया, ऐसा नहीं, जो जिसका कोई एक मीन निकले सार्थक शब्द आपको बनाने हैं। क प्लस the equal to कद होता है। फिर प प्लस गा छोड़ के आप यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बना दीजिए या फिर खाली ऐसे डिब्बा बनाकर छोड़ दीजिए कि बच्चे समझ के लिखें कि हाँ पा और गा को जोड़ करके पग बनेगा। क्या करना है, बस प्लस हटाकर पग ही तो लिखना है ना, तो इतना वो कर सकते हैं एक दो के बच्चे। आप इसको ऐसे छोड़ दीजिए, वो इस खाली डिब्बे में ना प्लस ला इक्वल टू खुद लिख देंगे। Then आपको तीसरा दिन लिखना है। तीसरा दिन के लिए आपको आओ कविता पढ़ें और याद करें। कोई भी कविता आप लिख सकते हैं जो 1 से 2 क्लास में चलती है। आप हाथी राजा बहुत बड़े सुन उठाकर कहाँ चले, ऐसी बहुत सारी कविताएं हैं। कुछ भी आप कविता इसमें लिख सकते हैं जो कि बच्चे आसानी से ईजिली, यानी कि आपने 10 लाइन की कविता लिख दी, 4 लाइन की कविता लिख दीजिए जिसे बच्चे ईजिली पढ़ के समझ जाएं और उसे याद भी कर लें। फिर आपको चौथा दिन लिखना है कि लिखें और याद करें। क्या ये जो आपने यहाँ नीचे लिखा हुआ है अ आ इ ई उ ऊ री ए ऐ ओ औ अंग आ, ये आपको यहाँ पे लिख देना है। छोटे क्लास के बच्चे हैं तो अभी इतना ही बहुत है, आप उनको अ आ इ ई लिखवा कर इस तरह से यहाँ पे लिख सकते हैं। ये आपका चौथा दिन इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। और इसके अलावा भी अगर आपको कुछ अपने आप से लगता है कि इससे बेहतर मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो आप वो भी टाइटल बना करके चौथे, पाँचवें दिन, छठे दिन में लिख सकते हैं। मैं तो आपको एक नमूना दे रही हूँ इस वीडियो के माध्यम से। फिर आपका आएगा पाँचवा दिन। नीचे देखिए तो इस तरीके से आप यहाँ पे लिख दीजिए। पाँचवें दिन में आपका टाइटल है जानवरों के नाम। यहाँ पे मैंने कोई ये नहीं रखा है कि पालतू जानवर या फिर जंगली जानवर, आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं। मैंने इसमें बस सारे जानवरों को इंक्लूड किया है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। हाँ, यहाँ पे मैंने 10 जानवरों के नाम लिखे हुए हैं, चाहे तो आप 5 भी लिख सकते हैं। गाय, भैंस, कुत्ता जो भी हैं, जो बच्चे इतना समझते हैं कि हाँ ये जानवर है, क्योंकि हम मनुष्य हैं और जानवर जानवर हैं, गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली, तो 1-2 के बच्चे इतना समझते हैं। जो वो आसपास देख रहे हैं उनको आप लिख देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि वो उनको समझ सकते हैं। तो इस तरीके से आपने देखा। अब मैं आपको दिखाती हूँ छठा दिन। छठा दिन में आपको क्या करना है, शरीर के अंगों के नाम याद करें। इस तरीके से आपको इसमें ये लिख देना है। शरीर के अंगों के नाम बहुत ज़्यादा आप मतलब अंदर की पार्ट्स मत लिख दीजिए, हृदय, आंत, अभी तो बच्चे छोटे हैं, वो चीज़ें जो आप उन्हें देख सकते हैं, छू सकते हैं, वही चीज़ों के नाम आपको लिखने हैं। आँख, कान, नाक, हाथ, पैर, त्वचा, बाल, होंठ, दांत, जीभ, अंगुलियाँ, घुटना, ये सारी चीज़ें आप बच्चों को, है ना, छोटे छोटे बच्चों से आप पूछते हो कि बताओ तुम्हारे आँख कहाँ है, कान कहाँ है, तो इसी तरीके से आपको इजीली लिख देना है। Then आपको ये देखिए सातवां दिन, ये आप देख सकते हो मैंने इसको कितने क्रिएटिविटी से बनाया है। इस तरह से आप भी बनाइए, आपकी फ़ाइल थोड़ी देखने में अच्छी लगेगी और आप मनचाहे कलर का स्केच पेन का यूज़ करके और अट्रैक्टिव भी बना सकते हैं, रंगीन पेज पे भी लिख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे मिलान करें, ऐसे आपको इसका टाइटल दे देना है। Then ना बराबर ना से नल होता है, आ से आम होता है, गा से गमला, चा से चम्मच, का से कमल। फिर आपको इधर उसके चित्र बना देने हैं, बच्चे उसका मिलान करेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पे एक नल का बना के तीर दिखा दिया कि हाँ इस तरह से मिलान करना है, नल ये है। तो सारी सिंपल सी चीज़ें हैं और मुझे और आपको दोनों को समझ में आ ही जाना चाहिए कि 1-2 क्लास के बच्चे समझ जाएंगे कि हाँ भाई चम्मच ऊपर बना हुआ है, कमल यहाँ है, आम यहाँ है, तो बस वो उसका नाम से मिलान कर देंगे। और मैं आपको 2-3 पॉइंट सजेस्ट कर देना चाहूँगी, जैसे कि आप इसके अलावा लिखना चाहें तो ये भी लिख सकते हैं। जैसे आपने लिख दिया कहानी पढ़ें, आप बच्चों को बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं, आपने 10 लाइन की कहानी लिख दी, छोटी छोटी कहानी आप बनाकर लिख दीजिए।
एक कहानी लिख दीजिए, कौवा प्यासा है, उसके ऊपर आपने एक कहानी लिख दी 5-6 लाइन में। या फिर आपको एक टाइटल आप बना दीजिए, 5 रंगों के नाम याद करें, तो 5 रंगों में आपने हरा, नीला, पीला, काला, लाल, इस तरीके से, बैंगनी, समझ रहे हैं, थोड़ा नारंगी, इतना कठिन कठिन नहीं, छोटा छोटा, लाल, हरा, नीला, पीला, ऐसे छोटा छोटा 5 पक्षियों के नाम आप उनको दे दीजिए। तो इस तरह से मैंने आपको दिखाया। ये आपकी थी भाषा की गतिविधि, क्योंकि आपको वहाँ से बोला गया है कि आपको किसी एक सब्जेक्ट में सातों दिन का मैसेज साझा करना है। तो ये मैंने आपको 7 क्या मैंने आपको तो 10 टॉपिक दिए हैं कि आप इन 10 में से किसी भी पे 6 पे 7 पे अपना लिख सकते हो आप, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी इसके बाद कि गणित की जो गतिविधि है, गणित की गतिविधि आपको कैसे लिखनी है। जैसे ईजिली ये आपने बनाए, वैसे आपको ईजिली गणित की भी गतिविधि बना लेनी है। जैसे कि यहाँ पे भाषा की गतिविधि है, तो अब आपको लिखना है गणित की गतिविधि। देखिए इस तरीके से, तो इसमें भी आपको बस उसी तरीके से यहाँ पे लिखना है। पहले पॉइंट नंबर 1 डाल दीजिए, फिर पहला दिन आओ गिनती पढ़ें। और ये तो मैंने 1 2 3 4 5 डॉट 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 100 लिख दिया, आपको इस तरीके से नहीं लिखना है। तो आपको यहाँ पे एग्जांपल देने के लिए ऐसे लिखती हूँ, आप यहाँ पे लिख दीजिएगा आराम से, इसे नीचे 1 2, 1 के नीचे 2, 2 के नीचे 3 के नीचे 4 के नीचे 5 के नीचे, ऐसे करके पूरा 100 तक आप गिनती लिख के तभी बच्चों को सेंड करिए। और इसी तरीके से फाइल में भी आपको लिखना है। फिर आपको दूसरा दिन खेल खेल में गिनती सीखें, तो आप इसमें एक कविता टाइप का, जैसे बच्चे होते हैं ना, रट्टू तोता होते हैं, उनको अगर तुकांत, ये तो मैंने ऊपर की लाइन गलत लिख दी है, इसको मैं काट देती हूँ, बना रही थी कविता एक्चुअली, तो ऊपर की लाइन गलत हो गई। अब आप यहाँ से देखिए, आओ खाएं मीठा केक, गिनती की शुरुआत है एक, दिन में पढ़ो रात को सो, एक और एक होते हैं दो, शाम बजाता मधुर बीन, 2 के बाद आता है 3, मेरे पास एक छोटी सी कार, 3 के बाद आता है 4। इस तरीके से आप बहुत उनको छोटी सी इजीली एक पोएम बना के दे दीजिए। इस तरह से बच्चे रट लेते हैं, उनको पता होता है कि हाँ 3 के बाद 4 आएगा, 4 के बाद 5 आ जाएगा। तो पोएम के माध्यम से, कविता के माध्यम से आप उनको ऐसे ही गणित सिखा सकते हैं। इसी तरीके से और भी तुकांत सब है, बस आपको तुकांत वर्ड्स का यूज़ करना है। कांच, 5, अच्छे, 6, जैसे कि ये झलकती हुई बोतल है कांच, 4 के बाद आता है 5। इसी तरीके से आप कुछ भी इंक्लूड करके और बड़ी कविता भी बना सकते हैं। फिलहाल 5-6 लाइन के लिए बहुत है, क्योंकि 1-2 क्लास के बच्चे हैं। फिर आपको तीसरा दिन में लिखना है आओ जोड़ सीखें। तो बहुत हाई फाई आपको नहीं, बस छोटा छोटा इसमें मतलब हासिल वाले जोड़ आपको नहीं देने हैं, 10-9 के अंदर वाली गिनती, जैसे 1 2 3। फिर आप खाली डिब्बा बनाकर छोड़ दीजिए इस तरीके से, जिस तरह से मैंने इसमें लिखा है, खाली डिब्बा बना के छोड़ दीजिए। इसमें बच्चों की गतिविधि होगी। अब उन्होंने समझा ना भाई 2 और 2 कितने होते हैं, 4 होते हैं, तो वो यहाँ पे 4 लिखेंगे। तो इस तरीके से बस सिंपली आपको ये मैथ की गतिविधि बना देनी। अगर इसके बाद आपको और भी टॉपिक चाहिए मैथ के ऊपर, आप तो कमेंट करिएगा, मैं अलग से उसके ऊपर वीडियो बना दूंगी। ये तो बस मैंने आपको एक एग्जांपल देने के लिए 3 इस पर बता दिया है कि आप चाहे तो हिंदी की गतिविधि लिख सकते हैं और अगर आप चाहें तो गणित की गतिविधि लिख सकते हैं। मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आपको लिखना है। हिंदी के लिए तो मैंने आपको पूरे 10 टॉपिक सजेस्ट किए हैं आपका जो मन करे आप चाहे मैथ पे कर लीजिए, इसी तरीके से मिलान में आप मैथ में भी कर लीजिएगा। बहुत सारे टॉपिक्स हैं, आप उसको सेलेक्ट करिए, उस पर बना लीजिएगा। नहीं आपको समझ में आता है तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको अलग से वीडियो बना कर दूँगी। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने बाकी दोस्तों में शेयर कीजिए और अगर आपको मेरे चैनल से जुड़ी जानकारी अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी स्क्रीन पर जो ये वीडियो शो हो रहे हैं आपकी ऑनलाइन इंटर्नशिप से चलते हुए, उसी से रिलेटेड सारी वीडियोज़ हैं। अगर आपने ना दिखा हो तो आप ये सब भी देखकर अपने मतलब फाइल कंप्लीट कर सकते हैं। जीपी ऐप की जो भी आपके डाटा फीडिंग की समस्या है आप उसको फीड कर सकते हैं। बाकी मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको और भी सारी वीडियोस मिल जाएंगी। जो भी आपकी समस्या है आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको नेक्स्ट डे वीडियो अपलोड करके बता दूंगी, आपका आंसर दे दूंगी। Thank you.